कि नमस्कार दोस्तों पीडिंगेंपस के यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है मैं आज आपके लिए लिखा है हूँ नंबर सिस्टम का बहुत इंपोर्टेंट पार्ट कम्प्यूटर नंबर सिस्टम मतलब जैसा आप देख रहे होंगे लिखा हुआ डेसीमण नंबर बाइनिरी नंबर यह सब नंबर मतलब वे सबी नंबर जिनको हम यूज करते हैं तो इस आप जानते हैं नंबर की वह समझता है तो ये सब नंबर होते क्या है और आज की वीडियो का हमारा यही मकसद है कि हम इन नंबर को आपत में convert करना सीखें तो decimal नंबर क्या होता है, binary number क्या होता है total number क्या होता है और एक सा decimal number क्या होता है ये सब जानते हैं चलो आओ decimal number मतलब decimal मतलब 10 वो सभी number जिनका बेस 10 हो जिनका base 10 हो अब इस base 10 होने का मतलब क्या है इस base 10 होने का मतलब ये है कि उनमें जो संख्यान लिखी जाएगी वो 10 digit हो कौन कौन सी 10 digit हो सकती है हो सकती है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 मतलब ये 10 digit हम उस नमबर में लिख सकते हैं जिस नमबर में उस नमबर को हम क्या बोलेंगे decimals number अब binary जैसे कि आप जानते हैं इस by मतलब क्या होता है 2 मतलब वे सभी नमबर जिनका base 2 हो base 2 होने का मतलब क्या हुआ base 2 होने का मतलब कि उन में सिर्फ 2 ही digit है 2 digit कौन कौन सी या तो 0 या 1 ठीक कंप्यूटर का जो होता है हम ये सब decimals number का input देते हैं तो assemblers, compilers, जो होते हैं उस सब उन number को convert करके किस number बनाते हैं binary number में जो computer होता है उसकी language कौन सी होती है binary number ठीक है जड़ो अब binary number जिसका base 2 हो कौन कौन सी number 0 और 1 अब हम आते हैं octal number octal number क्या होते हैं वो सभी number octal मतलब base कितना हो 8 हो base 8 हो मतलब इसका उतलब क्या हो इसमें कित्री digit आएगी 8 digit आ सकती है कौन कौन सी होगी हो 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 7 ये 8 digit हम इसमें लिख सकते हैं अब आया आपके पास hexa decimal number hexa 6 decimal 10 मतलब वो सभी number जिनका base क्या हो 16 हो 16 हो अब इस 60 में क्या-क्या digit हो सकती है चलो देखते हैं 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 अब 10, 11, 12, 13, 14, 15 अब जैसे कि हमने कहा था कि 16 digit होनी चाहिए लेकि 10 10 में तो सुझ में 2 digit है 1, 1, 1, 0 ये तो 1 digit होना चाहिए तो इस 10 को उन्डिनोट करेंगे A से 11 को उन्डिनोट करेंगे B से 12 को C से 13 को D से 14 को E से और 15 को F से जदी कहीं पे A लिखा हुआ उसका मतलब उसका क्या है 10 B का मतलब 11 C का मतलब 12 D का मतलब 13 ये सबी नंबर्स होते हैं अब जो हमारा आज की वीडियो का मकसद है वो है Decimal से Binary Number में Convert करना Binary Number से Free Decimal Number में Convert करना इन चारों में हम आप किसी नंबर से किसी नंबर में Convert कर सकते हैं हम Decimal से Octal Number भी बना सकते हैं Octal से Decimal Number भी बना सकते हैं हम Binary से Hexadecimal ही बना सकते हैं Hexadecimal से बाइनरी नमबर ही बना सकते हैं, इन चारों नमबर का आपस में कंवर्जन किया जा सकता है, लेकिन आज हम जो सिखेंगे, वो सिखेंगे, decimal number to binary number, और binary number to decimal number, ये आपके हर एक्जाम में कोश्चन सापको मिल जाता है, aptitude में मिल जाता है, computer में मिल जाता है, चाहे वो railway का याम हो चाहिए आपके हर्याना की किसी भी एक्जाम हो, हर्याना को, हर्याना के लेर को कोई भी एक्जाम हो, ठीक है? चलूँ सीखते हैं, decimal number से binary number, binary number से decimal number एक number लेते हैं 21 decimal number इसका base क्या है? 10, इस decimal number को में convert करना है two base वाले number में मतलब binary number में binary number में कितनी digit होती है? 0, 4, 1, 2 digit 2 digit होती है, 2 digit कैसे आएगी? जदि मैं इस 21 को जदि मैं 2 से divide करूँ जदि मैं किसी number को 2 से divide करता हूँ जो successful आएगा उसकी possibility क्या क्या हो सकती है? मतलब क्या क्या successful हमारे पास आ सकता है? हम 2 से भाग देंगे तो successful या 1 हो सकता है, या 0 हो सकता है? तो जिस base में हमें convert करना है हमें base 2 में convert करना है binary number में convert करना है तो हम किससे divide करेंगे? 2 से जदि मुझे ôkta number बनाना होता मतलब किसका base क्या होता? 8 तो मैं किससे भाग देता? मैं भाग देता 8 से चलो करते हैं 2 से भाग दे 2 एक काम 2 1 0 आ नहीं जा नहीं मतलब 6 वर कितना बच गया 1 बच गया अब इस 10 को फिर 2 से भाग दू 2 पंजे 10 6 वर 0 आप 5 को फिर 2 से भाग दोगे 2 दूली 4 6 वर 1 फिर 2 को फिर भाग दोगे 2 से 2 एक काम 2 6 वर 0 इस 1 को फिर भाग देना है हमें 2 से भाग नहीं जाता 0 आप 6 वर 1 का 1 अब इस नंबर को नीचे से बोटम से कामट करना है सबस पहले 1 फिर 0 फिर 1 फिर 0 और फिर 1 यह वहा 1 0 1 0 1 ज़िए वह नीचे से कामट रणा है 1 0 1 0 1 1 0 1 0 1 जी हमारा बाइनरी नंबर बन गया किसका यदि मैं 21 को बाइनरी में कनवर्ट करता हूँ तो क्या आया 1 0 1 0 1 जदि इसी बाइनरी से हम डेसिमल नंबर बनाएं तो क्या आना चाहिए 21 यह आना चाहिए कैसे बनेगा आओ जानते हैं इस बाइनरी नंबर से वापिस डेसिमल नंबर बनाना देखो लेफ्ट से सोरी डाइट से बिल्कुल राइट से सुरुआत करना है हमने कौन सा नंबर है हमारे पास ही है बाइनरी बाइनरी नंबर मतलब इसका बेस क्या होगा दो होगा तो हमें दो की पावर से सुरुआत करना है बिल्कुल राइट से दो की पावर जीरो से सुरुआत करेंगे इस एक को लिखे हैं दो की पावर जीरो इस जीरो गो दो की पावर एक इस एक को 2 की पावर 2, 0, 2 की पावर 3, 1, 2 की पावर 4, लैक से सुराब क्या, जितने नंबर है, उतनी पावर, पावर 2 की पावर 0, 2 की पावर 1, 2 की पावर 2, 2 की पावर 3, 2 की पावर 4, अब जहाँ जहाँ 0 है, उस वाली टर्म को हम नहीं लेंगे, क्यों नहीं लेंगे, क्योंकि 2 की प संख्या को गुना करें तो क्या हो जाएगी जिरो हो जाएगी तो धोब ईस श्रीक वारे थे ऴ advocates क्या बच गया मात पास 2 की पावर 4 क्या होता है 16 दो की पावर 2 क्या होता है चार और 2 की पावर 0 किसी भी संख्या की पावर 0 क्या होता है एक होता है है तो 16 और 4 20 20 21 यह इस binary number को decimal number में convert किया सबसे पहले हमने decimal से क्या बनाया binary number बनाया कैसे बनाया binary number बनाना मतलब बेस क्या है दो तो उने किस से डिवाइड किया 2 से binary number बन गया अब इस binary number को किस में convert करना है decimal number में binary number बेस किया है 2 की पावर एक दोर्वार दोर्वолод रिमका key पावर गारेंगेडं दोड़ी जीना डिवाण अब जो जीना एप ओर्युद्व हमलें च्विसी नहीं रहेंगे तो यह दो एक नहीं दो की मावड चार कहा सोड़ा दू की पावर दो क्या हुआ चार और दू की पावर जीरो क्या हुआ एक सोड़ा और चार बीस और एक किस उम्मीद करता हूं समझाया होगा चलो एक कोशन करते हैं एक और एक्जामपल लेते हैं हम चेंज करेंगे 48 गो हें कि कि इसे हमें कंवर्ट करना हैं बाइनरी की बाम करना है जैसे आप जानते हैं बाम करना हैं तो हमें किसवात देना होगा 2 से फोटेट को दो से बाग दें क्या हैगा 24 से स्वल जीरो फिर दो से बाग दूँगा से स्वल जीरो फिर दो से बाग दिया दो ची के बारा से स्वल जीरो फिर दो से बाग दिया दो तिया, छे, सेस्वल कितना आया, जीरो, फिर तीन को हम दो से बाग देंगे, दो एकां, दो, सेस्वल कितना आया, एक, अब एक को भी दो से बाग देना है, जीरो बाद, और सेस्वल कितना आया, एक, कहां से सरवाद करेंगे, बोर्टम से, करेंग, क्या करते हैं सवब, वन, वन, जीरो, जीरो, जीरो और जीरो खॉट्या, यह हमार बास नमबर बन गया, यह बाइनरी नमबर बन गया कितना दो आप इस बाइनराी नमबर से फिर पिर मुझे है बनाना है डे जी सिवार दिखते है pick जीरो से और जो जो जीरो वाली टर्म में मिली नहीं दी है दो की पावर जीरो, दो की पावर एक, दो की पावर दो, दो की पावर तीन, दो की पावर चार दो की पावर पाँच 0 शुरात करें, 2 power 0, 2 ki power 1, 2 ki power 2, 2 ki power 3, 2 ki power 4, 2 ki power 5, 0 वाली power नहीं लेगे, क्यों 0 बना लेगे, 2 ki power 5, क्या होता है, 32, 2 ki power 4, क्या होता है, 16, 32, 16, 48, ठीको, आया समझ भू? 48 को binary बनाया फिर उस binary को decimal बनाया उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझाया होगा अब एक question है आप लोगों के लिए आप उसे solve करो और comment में उसका answer दो 75 का binary number क्या होगा 75 को यदि में binary number में convert करूँ तो क्या होगा ये question है आप लोगों के लिए आप इसको solve करो solve करके अपना comment में answer post करो ठीक है अब हम सीखते हैं जो number decimal number जो points में होते हैं उनको कैसे binary में convert किया जाए जैसे कि आपके पास है एक number 23.25 decimal number है हाँ decimal number है इस number को convert करना है हमें किस में convert करना है binary number को convert करना है बड़ा असान है कैसे जैसे भी तक करते आए दे point से पहले वाली संख्या हैं बाद में convert करते हैं सबसे पहले point से पहले वाली संख्या हैं उनको convert करो कैसे 23 को कैसे करते दे किस से भाग देना है दो से दो से भाग देंगे कहां से सरवात करनी है बोटम से 10111 10111 आ गया ठीक यह तो आयग 23 रिकार लेकिन अभी हमारे पास point 25 बाकी है जो आपके पास point में हो हमारे पास point में क्या है 25.25 इस point 25 को जो भी संख्या आपके पास हो हमें दो से multiply करना है और कब तक करना है जब तक one नहीं आ जाए देखो जैसे point 25 binary रिंपर बनाना है binary बनाना मतलब किस से 2 से करते हैं 2 से 2 से multiply करूंगा तो क्या आएगा point 50 क्या ही point 50 बनाया नहीं आया one नहीं आया point लगाया 0 जब तक one नहीं आया जब तक हम क्या लगाएगे इस point 50 को फिर 2 से multiply करो जो आया क्या आया है हाँ अब complete एग आया complete one आया तो one यह हमारा बन गया binary number कैसे था point 25 point 25 को 2 से multiply क्या point 5 आया one नहीं आया one नहीं आया तो हम क्या लिखेंगे 0 अब point 5 को फिर 2 से multiply क्या अब आ गया one complete बना गया अब हम क्या लिखेंगे one यह हमारा binary number बन गया अब इस binary number को यदि मुझे वापिस decimal बनाना हो तो फिर क्या आना चाहिए 23.25 आना चाहिए यह आना चाहिए हाँ यह आना चाहिए चलो सीखते हैं कैसे इस binary number को decimal में बनाया जा सकता है चलो देखो उसी प्रिकाद जैसे हम करते आये थे points वाली संख्याए आपको बाद में solve करेंगे यह पहले points से पहले जो आपने सीखागा करें सुरॉत कहां से सुरॉत करना है 2 की power 0 से यह 2 की power 1 यह 2 की power 2 2 की power 3 लेकिन 0 वाली हम नहीं लेंगे यह क्या होगा 2 की power 4 पॉइंट के बाद जो digit है कितले digit है 0 और 1 2 point के बाद हमें शुरू होना है point के बाद जो power आएगी वो आएगी minus में यह बात note करने लाइक है कि जो point के बाद power आएगी power किसमें शुरू होगी minus में 2 की power minus 1 इसका मतलब क्या होता है power यह नीचे जाएगी किसकी होजाई plus किसका मतलब होता है one of one 2 की power 1 अब यहां से शुरूआत करेगी minus में जाएगी power 2 की power minus 1 रोग गया अब एक के लिए क्या होगा 2 की power minus 2 point के बाद जितने digit है उत्तरा ही power minus हो चली जाएगी यह यह एक और होता तो 2 की power minus 3 अब देखो 2 की power 4 क्या लिखेंगे सोड़ा 2 की power 2 को 4 2 की power 1 2 और 2 की power 0 1 पॉइंट है तो point लगाया 2 की power minus 1 मतलब 2 की power minus 1 1 by 2 यह वा 1 by 2 2 की power minus 2 2 की power minus 2 मतलब 1 upon 2 की power 2 और 1 upon 2 की power 2 मतलब 1 by 4 और 1 by 4 मतलब 0 point चलो 1 by 4 ठीक है सही है 1 by 4 लिख दिया अब अब देखो 16 और 4 20 और 2 22 और 1 23 लेकिन 0 वाली हम 2 की power नहीं लेगे 0 वाली 2 की power गुना होगी तो क्या बनाएगी 0 वाली हम नहीं लेगे यह कितना बनाए हमारा यह बनाए हमारा 30 बन गया अब आगे क्या है आगे बचाया सिर्क 1 by 4 क्योंकि 1 by 2 नहीं लेगे 1 by 2 0 से गुना होगा पावर नहीं लेते थे जैसे यहां में 2 की power 3 नहीं ली ठीक है अब 1 by 4 का मतलब क्या होता है 1 by 4 का मतलब होता है point 20 हमारा binary number से decimal number बन चुका क्या हुआ 20 point 25 ठीक है उमीद करता हूँ आपको समझ आया होगा और एक question फिर आपके लिए इसी पर आपको question solve करना है question solve करके करके मुझे comment में उसका answer post करें question है आपके लिए 47.25 को binary number में change करो 47.25 को binary number बनाना है ठीक है फिर उसी binary number को आपको free decimal number बनाना है यह question आपके practice के लिए है उमीद करता हूँ आज के वीडियो आपको पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई है तो उसे जद़ जद़ लाइक करें share करें चैनल को subscribe करें और मुझे कमेंट में बताएं कि अगला topic आपको सब पढ़ना पसंद करो रहे हैं किस topic में आपको सबसे ज़्यादा problems आ रही है ठीक है रही है